सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर से दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए। हेलो, हाय, सलाम, नमस्ते, आदाब। कैसे हैं आप सब लोग? मैं सोना और स्वागत है आपका Sona's Healthy Kitchen में। तो हर रोज़ अगर सिंपल सा नाश्ता बनाकर और खाकर बोर हो गए हैं तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ झटपट से बन जाने वाला ऐसा नाश्ता जिसे आप बच्चों के टिफ़िन में बनाकर दें, लंच में बनाकर खाएं या फिर डिनर में खाएं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और साथ ही साथ ना बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी। और इसी के साथ साथ अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं तो भी ये ना बहुत ही अच्छा और हेल्दी ऑप्शन है। इसे खाने से आपका कमाल का वेट लॉस होगा। तो बस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक पूरा देखिएगा ताकि आप इस हेल्दी और टेस्टी नाश्ते को बनाकर तैयार कर सकें। तो आइए बिना देर किए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इस तरीके से ना तवा इडली बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ले ली है सूजी। तो यहाँ पर मैंने पैकेट वाली सूजी ली है जो कि मैं अधिकतर काम में लेती हूँ, क्योंकि इस तरीके से पैकिंग वाली सूजी लेने से क्या होता है ना, उसमें जल्दी से कीड़े वगैरह नहीं पड़ते हैं। जैसे खुली सूजी लेते हैं तो उसमें क्या होता है ना, बहुत जल्दी से इल्ली हो जाती है, छोटे-छोटे कीड़े हो जाते हैं। लेकिन पैकिंग वाली सूजी में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और तब तक क्या होता है ना कि सूजी पूरी फिनिश हो जाती है। तो अब हम इसे पीसेंगे। इसके लिए मैंने मिक्सर जार ले लिया है और इस सूजी के पैकेट से हम ले रहे हैं यहाँ पर दो कप सूजी। तो आप फैमिली मेम्बर्स के अकॉर्डिंग बना लें। यहाँ पर जो दो कप सूजी ले रही हूँ ना, इससे कम से कम बारह इडली बनकर तैयार हो जाएगी और आप भर पेट नाश्ता इससे कर पाएंगे। तो आप जितने भी आपके फैमिली मेम्बर्स हैं उसके अकॉर्डिंग इसे बना सकते हैं। और दो कप सूजी के अंदर ना कम से कम तीन से चार लोगों का नाश्ता आराम से हो सकता है। तो देखें इस तरीके से जो अभी सूजी के दाने हैं ना, वो हल्के हल्के मोटे होते हैं। हमें जो है इसको थोड़ा सा बारीक करना है ताकि इसका जो टेक्सचर है ना वो दाल और चावल वाली इडली की तरह है। तो मैंने यहाँ पर इसे ना थोड़ा सा पीस लिया है। तो पीसने के बाद ये थोड़ा सा बारीक हो गया है। हाँ, बिल्कुल आटे की तरह भी नहीं है और लेकिन सूजी जैसे नॉर्मल होती है ना वैसा भी ये नहीं रहा है, बिल्कुल मीडियम इसका टेक्सचर हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसे साइड में करेंगे और एक मिक्सिंग बाउल ले लेंगे जिसमें कि हमें इसे फेंट के तैयार कर लेना है। तो देखें ये बड़ा सारा मिक्सिंग बाउल मैंने ले लिया है ताकि आसानी से हम इसे चला पाएँ। और इसमें ना सारी की सारी सूजी डाल देनी है इस तरीके से। तो ये काफ़ी अच्छे से बनकर तैयार हो जाती है। मैंने आपको बताया ना कि तीन से चार मेंबर के लिए बहुत ही सफिशिएंट होता है ये ब्रेकफास्ट और इतना ज़्यादा टेस्टी होता है ना कि आप बच्चों के लंच बॉक्स में अगर इसे देंगे तो ये आपके बच्चों को और उनके फ्रेंड्स को ना बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो यहाँ पर मैंने दो कप सूजी ले ली थी और सेम कप से मैंने इसमें दो कप दही डाल दिया है। तो आपको ये क्वांटिटी बिल्कुल अच्छे से ध्यान में रखनी है कि जितनी सूजी आप लेंगे ना उतना ही आपको दही इसमें ले लेना है। और एक बार आप इसे मिक्स करके देख लें, क्योंकि इसकी जो कंसिस्टेंसी होती है ना वो बहुत ज़्यादा पतली नहीं होती है। जैसे नॉर्मल इडली का बैटर होता है ना, उतना ज़्यादा हमें इसे पतला नहीं करना होता, उससे काफ़ी ज़्यादा थिक होता है। अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ आधा कप पानी। तो यहाँ पर आप देख लें एक बार, पहले तो इसे बिना पानी के चला के देख लें। अगर कई बार दही पतला होता है तो उससे क्या होता है ना कि ये पहली बार में ही परफेक्ट हो जाता है, लेकिन अगर आपका घर में जमाया हुआ दही है तो थोड़ा सा उसमें पानी की मात्रा कम होती है। उसके बाद में ना आप उसमें ज़रूरत के हिसाब से पानी मिला सकते हैं। तो ये अभी स्पून से अच्छे से मिल नहीं पा रहा है और इससे ना बिल्कुल अच्छे से लम्स फ्री भी नहीं होता है। तो मैंने यहाँ पर विस्कर ले लिया है, उससे मैं इसे चलाऊँगी। विस्कर की मदद से क्या होता है कि इसके जो लम्स होते हैं ना वो एकदम ही फिनिश हो जाते हैं, बहुत ही स्मूथ ये बैटर बनकर तैयार होता है। तो देखें बहुत अच्छे से मैंने इसको फेंट लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक, लेकिन पहले साइड से थोड़ा सा इसको हटा लेते हैं ताकि सुंदर सा लगे। तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल लें। तो मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच, साथ ही मैं डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच इसमें मीठा सोडा। और जैसे ही मीठा सोडा डाल देंगे ना उसके बाद में हम इसमें थोड़ा सा डाल देंगे पानी, बिल्कुल आधी छोटी चम्मच जितना, ताकि एक्टिवेट हो सके। और उसके बाद में ना हमें फिर से इसको एक से दो मिनट के लिए इस तरीके से विस्कर से फेंटना है। देखिए ये प्रोसेस करना ना बहुत ज़्यादा कंपलसरी है, इसी से आपकी इडली जो है वो फ्लफ़ी बनकर तैयार होगी और अब खाने वालों को बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि ये जो इडली है दाल चावल की नहीं है। तो जैसे ही अच्छे से फिट जाएगा उसके बाद में हम इसे दस से पंद्रह मिनट के लिए ढक कर रख देंगे। तब तक हमें बाकी की तैयारी कर लेनी है। तो देखें दस से पंद्रह मिनट हो गए हैं और ये जो इडली का बैटर है ना वो बहुत ज़्यादा देखें फर्मेट हो गया है, बिल्कुल पंद्रह मिनट में ही काफ़ी अच्छे से। तो देखें इस तरीके से इसे फिर से फेंट लेंगे और फेंटने के बाद में अब हमें क्या करना है, इसको साइड में कर लेना है। तो मैं बाकी चीज़ें आपको दिखा देती हूँ कि जब तक ये तैयार हो रहा था ना मैंने सब्जियाँ जो है बिल्कुल काट के रख ली थी। तो यहाँ पर मैंने ले लिया था प्याज, टमाटर, हरा धनिया और साथ ही में हरी मिर्चें। तो इसकी क्वांटिटी आप अपनी मर्ज़ी से ले सकते हैं। साथ ही साथ आपको और कोई वेजिटेबल पसंद होती है तो आप इसमें ऐड भी कर सकते हैं और जो ना पसंद है उसे स्किप भी कर सकते हैं। अब चलते हैं गैस की तरफ और गैस की फ्लेम को ऑन करके यहाँ पर मैंने रख दिया है एक तवा, उस पर मैं डाल रही हूँ यहाँ पर थ्री टेबल स्पून जितना घी। ये घी में बनाने से ना इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। और जैसे ही घी गर्म हो जाएगा इसमें आधी छोटी चम्मच डाल देंगे राई, थोड़ा सा डाल रहे हैं यहाँ पर करी पत्ता और उसके बाद में जो सब्जियाँ हमने काट के रखी थी ना थोड़ा थोड़ा करके उसमें से हम ले लेंगे। तो यहाँ पर मैंने फिर से यही चीज़ कहनी है कि आपको जितनी आपको जो सब्जी पसंद हो ना उसके हिसाब से आप इसमें कम या ज़्यादा ले सकते हैं। तो मैंने तो जो सब्जियाँ काट के रखी थी ना उसमें से थोड़ा थोड़ा करके ले रही हूँ। तीन बार करके ये इडली बनेगी क्योंकि एक बार में हम चार इडली ही एक तवे पर बना पाएंगे। तो मैंने इस तरीके से ना तीन टुकड़ों में डिवाइड करके वो चीज़ें ले ली हैं। अब इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा नमक, जो कि हमारी इन सब्जियों के अकॉर्डिंग ही होगा केवल, और इसे हल्के से सोटे कर लेंगे। मुश्किल से एक मिनट तक, क्योंकि हमें ना इन सब्जियों को ओवर कुक नहीं करना है, बिल्कुल हल्का सा सोटे करना है। बाकी तो ये हमारे इडली के बैटर के साथ में बनेगी। और यहाँ पर थोड़ा सा ना मीठे नीम की डंडी आ गई है तो इसे हटा देते हैं साइड में और इसे एक बार फिर से चला लेते हैं। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ इसमें सांभर का मसाला। आप चाहें तो इसकी जगह पाव भाजी मसाला डाल सकते हैं और बिल्कुल ऑथेंटिक अगर इसे बनाना है तो आप पोड़ी मसाला भी इसमें डाल सकते हैं। मैं उसकी रेसिपी आपके साथ में ज़रूर से शेयर करूँगी। और जैसे ही ऐड कर देंगे उसके बाद में डालेंगे इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च, तो मैंने आधी छोटी चम्मच ले ली है, थोड़ा सा इसके टेस्ट को इन्हेंस करने के लिए। उसके बाद में हम इसे चला लेंगे और यहाँ पर ना हमें इसमें पानी ऐड नहीं करना है, क्योंकि इसी तरीके से मिक्स करने के बाद में हमें इसमें इडली का बैटर जो है वो स्प्रेड करना है और मसाला जो है वो हमारा उस बैटर के साथ साथ में कुक हो जाएगा। तो देखें जैसे ही है ना एक मिनट इस तरीके से चला लेंगे, उसके बाद में एक जगह करने के बाद में हमें इसे डिवाइड करना है। तो मैं बराबर बराबर चार हिस्सों में इसे डिवाइड कर रही हूँ। आप भी सेम इसी तरीके से कर लेंगे तो इससे क्या होगा ना कि कमियाँ ज़्यादा होने के चांसेस नहीं रहेंगे। देखें जैसे इस तरीके से ना हम इसे डिवाइड कर देंगे, उसके बाद में हमें क्या करना है, स्पून की मदद से इसे स्प्रेड कर लेना है। तो स्प्रेड करने से क्या होगा कि जैसे हम बैटर इसके ऊपर डालेंगे वो आसानी से इस पर फैलेगा और काफ़ी अच्छी सी ये शेप को पकड़ लेगा। अब हम बड़े वाले स्पून में भर के ना इसके ऊपर इडली के बैटर को स्प्रेड कर देंगे। देखें इस तरीके से स्प्रेड कर दें और वो आसानी से सब जगह फैल जाएगा। और अगर नहीं फैले तो आप इस तरीके से चलाकर भी उसे फैला सकते हैं, बस ज़्यादा इसे पतला नहीं करना है। और ये भी ध्यान रखना है कि जितना हम एक बार में बैटर ले रहे हैं, चारों इडलियाँ बराबर बराबर बनाएं, तभी जाके उनकी शेप अच्छी से आएगी और वो अच्छी दिखेंगी। तो देखें इस तरीके से मैंने इसे फैला दिया है। अब हम लास्ट वाली पर भी इस तरीके से फैला देंगे और बहुत ही जल्दी से ये बनकर तैयार हो जाती है। देखें तैयारी करने में और शूट करके दिखाने में थोड़ा सा वक्त लगता है, लेकिन अगर आप इसे वैसे बनाएंगे ना तो आपको इतना ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। और जैसे ही हम बैटर को स्प्रेड कर देंगे उसके बाद में थोड़ी सी धनिया की पत्ती इस पर डाल देंगे और इसे ढककर पकने देंगे कम से कम दस मिनट के लिए। आप बीच-बीच में इसे चेक भी कर सकते हैं। और जैसे ही देखें इस तरीके का ना इसका टेक्सचर आ जाएगा, बिल्कुल ये अच्छे से पक जाएगी। ऊपर की लेयर जो है आपको थोड़ा सा पकी हुई दिखाई देगी, बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं होगा। और इसको ना फिर हम निकाल लेंगे। तो देखें इस तरीके से बनकर तैयार होती है। मैं आपको एक बार करीब से दिखाती हूँ, बहुत ही ज़्यादा ये स्पंजी सी है, लेकिन एक बार इसे पलट कर दिखाना भी बनता है कि नीचे से किस तरीके से दिखती है। तो देखें इस तरीके से ना पूरा मसाला जो है इस पर लिपटा हुआ रहता है, लेकिन मुझे इस तरीके से सर्व करने में ये उत्पम जैसी फीलिंग सी आती है। तो यहाँ पर ना मेरे को इसको जैसे ओरिजिनल इसकी शेप होती है ना, ठीक उसी तरीके से हम इसे सर्व करने वाले हैं। तो मैं वापस से इसे टर्न कर देती हूँ और उसके बाद में हम एक एक करके इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। तो एक बार थोड़ा सा मैं धनिया की पत्ती इस पर अच्छे से चिपक जाए इसलिए दबा लेती हूँ और उसके बाद में हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। तो देखें इस तरीके से ना बहुत ही लाजवाब सी बनकर तैयार होती है। और जैसे मैं इसे प्लेट में रख रही हूँ उससे आपको पता चल रहा होगा ये कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बनकर तैयार होती है। तो नीचे से इसमें मसाला लगा होता है, ऊपर से जो इसका खट्टा खट्टा इडली का फ्लेवर आता है ना, बहुत ही ज़्यादा लाजवाब होता है। आप इसे चटनी के साथ में खा सकते हैं, वैसे भी खा सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा कमाल की लगती है, अगर इसको कोरा भी इस तरीके से खाया जाए ना तो बहुत मज़े की लगती है। तो अब जो है मैं थोड़ा सा और बना लेती हूँ। तो यहाँ पर मैं सेकंड बैच बनाकर तैयार कर रही हूँ। सेम प्रोसेस से मैंने सब्जियों को तैयार कर लिया है मसाले के साथ में भूनकर, और उसी तरीके से मैंने इस पर इडली का बैटर डाल दिया है। तो ज़्यादा हमें टाइम भी नहीं लगता है, फटाफट से बनकर तैयार हो जाती है। और इस तरीके से आप बनाकर इसे खाएं, चाहे इसे आप लंच में खाएं, चाहे आप ब्रेकफास्ट में खाएं, और अगर आप डाइटिंग पे हैं तो आप इसे डिनर में भी ले सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लगती है। जैसे ही धनिया की पत्ती इस तरीके से डाल देते हैं ना, उसे थोड़ा सा हमें हाथों से दबा लेना होता है और फिर से इसे ढककर पका लेना है। तो हमारा सेकंड बैच भी आराम से बनकर तैयार हो जाएगा। तो आप इस तरीके से झटपट से इस इडली को बनाकर तैयार कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी सी इसमें से खुशबू आ रही है और इस खुशबू को महसूस करने के बाद में ना दिल ही नहीं कर रहा कि रुका जाए, ऐसा दिल कर रहा है कि फटाफट से बस ये प्लेट में आए और फटाफट से इसे खाया जाए। तो बहुत ही लाजवाब सा हमारा सेकंड बैच भी बनकर तैयार हो गया है और इसे भी ना हम इस प्लेट में शामिल कर लेंगे। बाकी प्लेट्स में मैं और निकाल लेती हूँ इसे तवे वाली को। तो देखें इस तरीके से ना मैंने प्लेट में लगा ली है और इसके टेस्ट को और ज़्यादा मज़ेदार करने के लिए मैं इसे सर्व कर रही हूँ नारियल की चटनी के साथ में। अगर आपको ये रेसिपी देखनी है तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहां जाकर इस रेसिपी को ज़रूर से देखिएगा। और जब भी आप इस तरीके से Instant tawa idli बनाएं तो उसके साथ में नारियल की चटनी को ज़रूर से बना लें। और अगर आप नारियल की चटनी से नहीं खाना चाहते हैं तो आप इसकी जगह ना धनिया की चटनी भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर आपको सॉस के साथ में खाना पसंद है तो आप सॉस के साथ में भी इसे खा सकते हैं। लेकिन ये हैदराबादी इडली है और वहाँ पर ना उसे इसी तरीके से ऑथेंटिक रूप से नारियल की चटनी के साथ में सर्व किया जाता है, इसलिए मैंने भी ओरिजिनल फीलिंग के लिए आपको इसी तरीके से इसे सर्व करके बताया है। तो ये रेसिपी ना बहुत ज़्यादा कमाल की है। अगर आप टेस्ट को देखना चाहते हैं तो उसमें भी बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है, और अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं तो उसके लिए भी एक कमाल की रेसिपी है। इससे ना आपका कमाल का वेट लॉस होगा। तो I hope कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और अब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपके अपने चैनल Sona's Healthy Kitchen को सब्सक्राइब करें और दुआ में याद रखें। Thank you.